हेलो बच्चों, आप लोगों का स्वागत है। आज आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूँ, जो भी बच्चे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में सीबीएसई की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले हैं तो उनको जो कॉपी मिलेगी उसका फ्रंट पेज उन्हें कैसे भरना है, काफ़ी सावधानी से भरना पड़ता है। कई बार देखा गया है कि इससे गलत भरने के चलते बच्चों का रिजल्ट पेंडिंग हो जाता है। तो यहाँ पर फ्रंट पेज है, फ्रंट पेज दो पार्ट में है। फ्रंट पेज ये आपको रंग बिरंगा मिलेगा, रेड कलर में या आपको ग्रीन कलर में मिल सकता है। मैंने ऐसे एक जीरोक्स कॉपी व्यवस्था की है, मैं इसी के हेल्प से आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड आप देखिएगा तो लिखा हुआ है सब्जेक्ट। मेरा सब्जेक्ट सोशल साइंस है तो मैंने सोशल साइंस लिख दिया। आपका जिस दिन जो सब्जेक्ट रहेगा आप उसे उस दिन भरेंगे। फिर सब्जेक्ट कोड है, हर सब्जेक्ट का एक कोड है जो बच्चों आपके एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ है। जैसे सोशल साइंस का कोड है जीरो एट सेवन, तो मैंने जीरो एट सेवन लिख दिया। फिर यहाँ लिखा हुआ है day and date of the examination, जिस डे और डेट में एग्जामिनेशन हो रहा है, तो ये एग्जामिनेशन सैटरडे को हो रहा है तो मैंने सैटरडे लिख दिया। एंड उस सैटरडे को डेट जो है फोर्टीन मई है, ये आप मिला लीजिएगा, आपके एडमिट कार्ड पे भी डेट है तो मैंने वहीं से लेके इसको लिख लिया। Medium of answering the paper, आप सोशल साइंस किस मीडियम में लिखेंगे, तो ऑब्वियस है मैक्सिमम बच्चे सोशल साइंस इंग्लिश में लिखते हैं तो इंग्लिश हो जाएगा। हिंदी का पेपर रहेगा तो यहाँ मीडियम हिंदी हो जाएगा। इसी तरह से सभी क्वेश्चन पेपर के कोड होते हैं, set number one, set number two, set number three और फोर। तो आपको जिस दिन क्वेश्चन मिलेगा एग्जाम वाले दिन में, तो जो सेट आपको मिलेगा, सेट वन मिला तो आपको यहाँ वन लिख के वन को सर्कल करना है। If you got set number two then you have to circle set number two, है ना, आपको डार्क सर्कल करना है सेट टू को। तो मैंने यहाँ मान लिया कि मुझे टू मिला है और यहाँ पे मैंने टू को कर लिया है। उसके बाद number of supplementary answer book used, इसका मतलब हुआ कि इस कॉपी के अलावा आपने और एक्स्ट्रा सीट ली है क्या, एक्स्ट्रा कॉपी ली है क्या। अगर आपने एक्स्ट्रा कॉपी ली है तो आपको यहाँ पे लिखना होगा। मैंने यहाँ बॉक्स को ब्लैंक लिखा है, अगर आपने एक लिया तो एक, दो लिया दो, हाँ, लेकिन ऑब्वियस बहुत पेज होते हैं, ये ही इसी कॉपी में आपका सारा आंसर्स आ जाएगा। उसके बाद पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी, किसी का कुछ डिसेबिलिटी है तो एडमिट कार्ड में रहता है, तो ऑब्वियस है मैक्सिमम बच्चे नो, तो मैंने यहाँ नो लिख दिया। फिर जब डिसेबिलिटी है ही नहीं तो कोड ऑफ डिसेबिलिटी का कोई मतलब ही नहीं है, तो इसलिए कोड ऑफ डिसेबिलिटी मैंने ब्लैंक कर दिया। आप यहाँ एन ए भी लिख सकते हैं, कैपिटल एन और ए नॉट अप्लाइड, या ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद वेदर राइटर प्रोवाइडेड यस और नो, तो नो। हाँ, जो बच्चे डिसेबल होते हैं तो कभी-कभी उनको राइटर देना पड़ता है, कोई दूसरे बच्चे उनका लिखता है, तो वो विकलांग बच्चों के लिए, तो आपके लिए ये चीज़ जरूरत नहीं है, तो आप यहाँ नो लिख देंगे। तो ये लेफ्ट साइड का काम खत्म हो गया। इसके अलावा आपको कुछ और नहीं लिखना है, और इसके अलावा कुछ नहीं लिखना है लेफ्ट साइड में। अब आते हैं राइट साइड में। राइट साइड में लिखा हुआ है परीक्षार्थी का नाम बड़े अक्षरों में, candidates name in capital letter. तो मैंने आ-, आप देखिए बॉक्स में मैंने अपना नाम लिखा है अनुराग, फिर एक बॉक्स छोड़ा है देन कुमार, फिर एक बॉक्स छोड़ा है फिर सिंह। और जैसे जैसे अनुराग है तो अनुराग का ए लेटर, तो मैंने ए को डार्क सर्कल किया है, एन को फिर सर्कल किया है, यू को सर्कल किया है। ठीक ऐसे ही आपको अपने नाम के अकॉर्डिंग सर्कल करना है। सर्कल करते समय बहुत सावधानी बरतना है, किसी दूसरे कॉलम या रो में आप सर्कल ना करें। आपका जो नाम वाला आपने लेटर लिखा है उसी कॉलम को लेकर आप सर्कल करें। ये हो जाने के बाद इसके बगल में ही है अनुक्रमांक, दैट मीन्स रोल नंबर। आपको अपना रोल नंबर है, मैंने ऐसे ही एक डमी रोल नंबर लिख लिया two two three one zero six zero three. आप लोगों का रोल नंबर भी स्टार्टिंग ऐसे ही होगा, टू टू थ्री वन से ही होगा। तो आप अपने रोल नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ लिखेंगे और फिर जहाँ टू है तो टू पे सर्कल कर देना है, टू है तो अगेन टू में सर्कल कर देना है, थ्री है तो थ्री में सर्कल कर देना है, वन है तो वन में सर्कल कर देना है, जीरो है तो जीरो में सर्कल कर देना है, सिक्स है तो सिक्स में सर्कल, फिर अगेन जीरो है तो जीरो में, फिर थ्री है तो थ्री में, ऐसे कर देना है। देन आपका सब्जेक्ट कोड, सब्जेक्ट कोड जिस दिन जिस सब्जेक्ट की परीक्षा होगी, सपोज मैंने यहाँ सोशल साइंस लिया है आपको बताने के लिए, तो सोशल साइंस का सब्जेक्ट कोड जीरो एट सेवन है, जो आपके एडमिट कार्ड में भी लिखा हुआ है, वो मैंने जीरो एट सेवन को यहाँ सर्कल कर दिया है। इसके बाद है सेंटर नंबर, आपका एडमिट कार्ड पे आपका सेंटर नंबर लिखा है जहाँ आपका सेंटर पड़ा है, तो उस सेंटर नंबर को आप यहाँ लिखेंगे और ठीक उसको सर्कल करेंगे। जैसे यहाँ सेंटर नंबर मैंने लिया है eight four four seven three nine, तो एट फिर फोर फिर फोर फिर सेवन फिर थ्री फिर नाइन। और उसके बाद है कि school number as per as admit card, आपका स्कूल नंबर क्या है, six six five two three आपका स्कूल नंबर है आपका एडमिट कार्ड में। जिनका जो भी स्कूल नंबर होगा आप अपने एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ स्कूल नंबर लिख लेंगे। उसके बाद जो रोल नंबर आपने ऊपर लिखा है उसी को वर्ड्स में लिखना है, शब्दों में। तो एक्चुअली यहाँ पे लिखा हुआ है क्रोर दिया हुआ लिखा हुआ है, लैक्स लिखा हुआ है, है ना। आपको करना क्या है, जस्ट थाउजेंड्स भी लिखा हुआ है, तो आप अपने एडमिट कार्ड को देख लीजिएगा, वहाँ पे रोल नंबर आपका वर्ड्स में भी लिखा हुआ है, आप वहीं से इसको लिख के कॉपी कर दीजिए। जैसे टू करोड़ है तो करोड़ लिखा हुआ है, तो हमें करोड़ लिखने की आवश्यकता नहीं है, टू लिखेंगे। फिर ट्वेंटी थ्री लाख है तो ट्वेंटी थ्री लिखेंगे। ऐसा करके जो ऊपर मेरा रोल नंबर है उसको मैंने वर्ड्स में यहाँ लिख दिया। उसके बाद यहाँ फादर गार्जियंस नेम, तो एडमिट कार्ड पे आपके फादर का जो भी नाम है वो आप, आप लिख दीजिए। और परीक्षार्थी के हस्ताक्षर मतलब सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, जैसे आप साइन करते हुए आए अभी तक, आपने रजिस्ट्रेशन के समय साइन किया, आपने फॉर्म भरने के समय साइन किया, सेम वैसा ही सिग्नेचर। यहाँ पे कोई स्टाइल से सिग्नेचर नहीं करना, जैसे आप जनरली अधिकतर बच्चे सिंपल नाम अपना लिखते हैं रनिंग हैंड में, है ना। सिग्नेचर कभी भी पूरा कैपिटल नहीं लिखा है, फर्स्ट लेटर कैपिटल हो सकता है लेकिन पूरा कैपिटल नहीं होता है। तो रनिंग हैंड में जैसे आप करते हुए नाम लिखते हुए आ रहे हो ऐसे ही लिखना है बस। इसके सिवा आपको फर्स्ट पेज में कुछ भी नहीं करना है। होप आपको ये समझ में आया होगा और ये आपके लिए यूजफुल होगा। Thank you, thank you all of you.